नमस्कार, TV29 news के लिए मैं आपके साथ ऋचा सहाय। शराब पड़ी कोरोना पर भारी, लोग भूल गए हैं खतरनाक है यह बीमारी। दिल्ली सहित देश भर में कई जगहों पर शराब की दुकान खोलने का फैसला सिर का दर्द बन गया है। शराब की दुकान खुलते ही शराब के शौकीन लोगों की भीड़ दुकानों में उमड़ पड़ी और सुबह से ही दुकानों के सामने लोगों की भीड़ एकत्रित हो गई। यहाँ तक कि लोग कोरोना जैसी खतरनाक बीमारी से भी बेखबर नजर आए। हैरान करने वाली बात तो यह है कि लोगों ने सुरक्षा को भी नज़रअंदाज कर दिया और शराब दुकानों में लोग असुरक्षित ढंग से खड़े हुए नजर आए। यहाँ तक कि शराब प्रेमियों ने शराब के लालच में पुलिस को भी अनदेखा कर दिया और पुलिस के समझाने पर शराब प्रेमी पुलिस से ही उलझ पड़े। शराब की दुकानों के सामने लोग इस तरह खड़े हुए नजर आए जैसे राशन की दुकानों पर लोग बड़े-बड़े झोले लेकर राशन लेने पहुंचते हैं। शराब खरीदने आए लोगों ने सोशल डिस्टेंसिंग की धज्जियां उड़ा दी। इसका नतीजा यह हुआ कि पुलिस को लाठीचार्ज करना पड़ा और कई जगह पर शराब की दुकान बंद कर दी गई। आपको बता दें कि कोरोना वायरस के चलते केंद्र सरकार ने शराब की दुकानों को भी बंद करवा दिया था, लेकिन 4 मई से देश में लगभग सभी शहरों में शराब की दुकानें खुल गईं, जहां कोरोना वायरस के खिलाफ इस जंग में पुलिस बल, सुरक्षाकर्मी एवं डॉक्टर अपनी जान की बाजी लगा करके जनता की सेवा कर रहे हैं। वहीं पर शराब की दुकानें खुलने से जनता ने सारे नियम कानून को ताक पर रख दिया है। शराब के आदि लोग यह भी भूल गए हैं कि कोविड नाइन्टीन का वायरस कितना खतरनाक और जानलेवा है। इनकी इस तरीके की हरकतों की वजह से इनके घरवाले ही नहीं बल्कि इनके आसपास के लोग भी संक्रमित हो सकते हैं। सवाल तो राज्य सरकार के इस फैसले पर यह भी उठ रहा है कि क्या यह समय उचित था कि शराब की दुकानों को खोला जाए? क्या राज्य सरकार के पास शराब बिक्री के अलावा कोई और रास्ता नहीं है अपने राज्य कोष में राजस्व बढ़ाने का? क्या राज्य सरकार भूल गई है कि यह समय लोगों को जागृत करने का है, ना कि उनको नशे के आलम में मदमस्त करने का? फैसला आप खुद करें, आखिर जिंदगी है आपकी और देश है आपका।